सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, आपको बताना है कौन सी नदी है जो मकर रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को दो बार काटती है। तो आंसर होगा लिम्पोपो नदी। और मकर रेखा या फिर अगर मैं कर्क रेखा बोलूँ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, वो कितने डिग्री पे होती है? साढ़े तेईस डिग्री पे। अच्छा बताओ, अगर मैं पूछूं कि कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, तो कांगो नदी। और ये भूमध्य रेखा किस झील से होकर निकलती है, तो विक्टोरिया लेक। और बताओ कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है, तो माही नदी, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते कर्क रेखा को। अच्छा बताइए, भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन प्लांट कहाँ पे स्थापित किया गया? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में। फिर बताओ दुनिया का पहला हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट का नाम है द जेट, ये कहाँ पे लॉन्च हुई? दुबई में। और 2022 का नेताजी पुरस्कार किसे मिला? शिंजो अबे को, जापान के पूर्व प्रधानमंत्री, जिन्हें 2021 में पद्म। और विश्व दलहन दिवस ये कब मनाया? 10 फरवरी को, जिसकी थीम थी pulses to empower youth in achieving sustainable agri food system. और यूनाइटेड नेशन ने 2016 को दलहन का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष भी घोषित किया था। और अभी यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने 2023 को ईयर ऑफ मिलेट्स यानी कि मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित कर दिया है। बताइए फाइजर इंडिया के अध्यक्ष कौन बने थे? प्रदीप शाह। और फाइजर से आपको याद आएगा, इसके जो सीईओ हैं उनको कोविड नाइन्टीन वैक्सीन बनाने के लिए जेनेसिस प्राइज 2022 से सम्मानित किया गया था। और वैसे उनका नाम क्या था? अल्बर्ट बोरला। और Serum Institute of India Pune के जो फाउंडर हैं, लोकमान्य तिलक पुरस्कार मिला उन्हें, उनका नाम है साइरस पूनावाला। अब बताइए how to prevent the next pandemic नाम की बुक को किसने लिखा? बिल गेट्स ने। और अभी पाकिस्तान का दूसरा सर्वोच्च सम्मान भी मिला था इन्हें, हिलाल ए पाकिस्तान। मध्य प्रदेश किस शहर में लता मंगेशकर के नाम पे संगीत अकादमी और संग्रहालय बना रहा है? तो आंसर होगा इंदौर। वैसे विश्व संगीत तानसेन महोत्सव भी यहीं पे मनाया जाता है, ग्वालियर में। अगला है भाला फेंक दिवस कब मनाया जाता है? 7 अगस्त को मनाना शुरू कर रहे हैं हम नीरज चोपड़ा के सम्मान में। इनका संबंध भाला फेंक से है और अभी टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड जीतने वाले एकमात्र भारतीय एथलीट बने थे ये। कितना दूर वहाँ पे इन्होंने भाला फेंका तो 87.58 मीटर दूर। अच्छा, इनसे संबंधित आपको याद है इन्हें पद्मश्री मिला अभी और परम विशिष्ट सेवा पदक इनको मिला। उसके अलावा 2022 के Laureus world breakthrough of the year award के लिए नॉमिनेट भी हुए ये। तो ध्यान रखना, भाला फेंक दिवस कब? 7 अगस्त को। उसके अलावा नासा किस वर्ष तक अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को सेवानिवृत्त कर देगा? 2031 तक।
और हाँ गाइस, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस। देखो आपको बैचेस बिल्कुल बेसिक से लेके बिल्कुल हाई लेवल तक मिल जाएंगे और जितने भी बैचेस हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। तो ये एक ऐसा मौका है जहां पे आप एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने का। और हाँ, बिना कोई वक्त जाया कीजिए, सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस पर और इस मौके का फायदा उठाएं। तो करना क्या है बेसिकली, बिना कोई देरी किए जाइए और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा। कौन सा? Crack exam 10, क्योंकि इसे यूज करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप इसे चेक कर सकते हैं और इनका फायदा उठा सकते हैं।
चलिए बताइए, वर्ल्ड किडनी डे ये होता है 10 मार्च को हमने मनाया। वैसे तो मार्च के दूसरे गुरुवार को होता है, तो इस साल तो हमने 10 मार्च को मनाया इसे। थीम क्या है? Kidney health for all. फिर है अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस, ये 14 मार्च को मनाते हैं और इसे पाई डे भी कहते हैं। तो पाई की वैल्यू तो आपको पता है ना, 3.14, तो 3 से महीना हो जाएगा और 14 इसकी तारीख हो जाएगी। नेशनल मैथमेटिक्स डे ये 22 दिसंबर को मनाया गया। उसके अलावा गणित के क्षेत्र में दिखाए जाने वाला पुरस्कार, उसके अलावा गणित के क्षेत्र में दिए जाने वाला जो पुरस्कार है रामानुजन पुरस्कार, ये मिला नीना गुप्ता को। और वैसे एबल पुरस्कार के बारे में आपने सुना होगा, गणित का नोबेल पुरस्कार इसे कहा जाता है। ये किसे मिला था अभी? डेनिस पार्नेल सुलिवन को। नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्य दिवस कब मनाया गया? 14 मार्च को, यानी कि international day of action for rivers. और इसकी थीम थी जैव विविधता के लिए नदियों का महत्व, the importance of rivers for biodiversity. विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस ये 15 मार्च को मनाया। और वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, इसको इंग्लिश में बोलेंगे वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, 15 मार्च को मनाया। और इस डे की थीम क्या रही? Fair digital finance. अगला है राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस, ये 16 मार्च को मनाया हमने, जिसकी थीम क्या रखी? Vaccine work for all. अगला है इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, यह है 15 मार्च। आयुध निर्माण दिवस 18 मार्च, यानी कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज डे। और बताइए ऑर्डिनेंस डायरेक्टरेट के पहले डायरेक्टर जनरल कौन बन गए? तो आंसर होगा ई आर शेख। अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस ये 20 मार्च को होता है। थीम क्या रही? शांत रहो, समझदार रहो और दयालु हो। Keep calm, stay wise and be kind. फिर बताइए ग्लोबल रिसाइकलिंग डे कब होता है? 18 मार्च को होता है। इसकी थीम क्या थी? Recycling fraternity. चलिए पुराने महीने के Current Affairs का भी रिवीजन कर लेते हैं।
चलिए बताइए, यूनेस्को ने किस शहर की दुर्गा पूजा को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत धरोहर के रूप में मान्यता दी है? इंटेंजिबल साइट, इसका मतलब हो गया, मतलब एक ऐसी धरोहर जिसे आप छू नहीं सकते हो, जिसमें मेले आ गए, त्यौहार आ गए, ठीक है, ये जैसे पूजा आ गई, दुर्गा पूजा, ये है कोलकाता की। और इसी के साथ भारत में टोटल अमूर्त धरोहरें हो जाती है फोर्टीन, और मूर्त धरोहरें कितनी हो गई है? चालीस हो गई है। चालीसवीं बनी थी आपकी धोलावीरा की साइट गुजरात की। आप बताओ इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का सातवां संस्करण कहाँ पे शुरू हुआ? ये गोवा के कैपिटल पणजी में। इंडियाज एशियंट लीगेसी नाम की बुक को किसने लिखा? रेखा चौधरी ने। और निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा बना? माल्टा। इसकी कैपिटल है वलेटा, करेंसी है यूरो। और याद होगा लेबनान ने औषधीय उपयोग के लिए भांग की खेती को लीगल कर दिया था। चलो बताओ पचासवां विजय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा सोलह दिसंबर को। और किस राज्य को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा Rajasthan. Chief of staff committee के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? मनोज मुकुंद नरवणे को। प्राइड प्रेजुडिस एंड पुंडित्रे नाम की जो बुक है इसके लेखक कौन है? डॉक्टर शशि थरूर है। Mission Shakti living lab launch करने के लिए United Nation Capital Development Fund के साथ किसने समझौता किया? उड़ीसा ने। और बताओ किस राज्य के अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य को इको सेंसिटिव जोन अभी घोषित किया गया? तो ये अभ्यारण्य मिलेगा आपको उत्तराखंड में, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। बताइए टाइम मैगजीन ने किसे वर्ष 2021 एथलीट ऑफ the year चुना? तो आंसर होगा सिमोन बाइल्स को, जो कि यूएसए की जिम्नास्टिक है। किसे global entrepreneur of the year award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा कुमार मंगलम बिरला को। और ये अवार्ड पाने वाले ये पहले भारतीय उद्योगपति हैं। किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से अभी सम्मानित किया था? तो आंसर होगा भूटान। और उस सम्मान का नाम क्या है? नगदग पेलगी खोरलो। भूटान, जिसकी कैपिटल थिम्पू है, करेंसी है न्गुलट्रम, प्रधानमंत्री हैं लोटे त्शेरिंग। लद्दाख का पहला एफएम रेडियो स्टेशन कहाँ पे लॉन्च किया गया? लद्दाख में। लड़कियों की शादी की उम्र 18 वर्ष से बढ़ाकर अभी कितने वर्ष करने की घोषणा की गई थी? तो आंसर होगा 21 वर्ष। और चार रनवे वाला देश का पहला airport Indira Gandhi international airport बना। फिर बताइए सेबी के द्वारा बनाई गई अलर्ट समिति का अध्यक्ष बनाया गया था किसको? माधबी पुरी बुच को, जो कि अब यहाँ की पहली महिला अध्यक्ष भी बन चुकी है। बताइए किस एफ वन ड्राइवर को नाइटहुड उपाधि से सम्मानित किया गया था? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन को। ये ब्रिटेन के हैं और मर्सिडीज के ड्राइवर हैं। 2022 में महिला अंडर 18 और under 19 South Asian football federation championship की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आंसर होगा भारत। और मैं आपको बता दूं कि 2021 में जो South Asian football federation championship हुई थी उस, उसमें भारत हार गया था नेपाल से। कहाँ पे होगा? मालदीव में। टीवीएस मोटर ने इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने के लिए समझौता किया बीएमडब्ल्यू मोटर राइड के लिए। तो आप कल के Current Affairs को रिवाइज कर लेते हैं। तो चलिए अब कल के Current Affairs का रिवीजन करते हैं। तो बताइए किस देश ने दुनिया के पहले एंटी मिसाइल लेजर सिस्टम का सफल परीक्षण किया? तो आंसर होगा इसराइल ने। और इस सिस्टम को क्या नाम दिया? Iron beam. कहाँ पे इसका सफल परीक्षण किया इसराइल ने? वहाँ पे एक डेजर्ट है नेगेव, नेगेव डेजर्ट, वहाँ पे। 2023 में कौन सा देश स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा भारत। और मैंने एक और प्रश्न पूछा था आपसे, वीर बाल दिवस कब मनाते हैं? 26 दिसंबर को मनाएंगे आपसे। विश्व कला दिवस वर्ल्ड आर्ट्स डे 15 अप्रैल को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहाँ पे प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया? नई दिल्ली में। फिर है the boy who wrote a constitution, ये जो बुक है इसको किसने लिखा? राजेश तलवार ने। किसे टाटा डिजिटल के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो एन चंद्रशेखरन को। ये टाटा सन्स के भी चेयरमैन है और अभी ये एयर इंडिया के भी बने थे। बताइए 14 अप्रैल को डॉक्टर अंबेडकर की जयंती को समानता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा किसने की? तमिलनाडु ने। और किस भारतीय शटलर ने ऑर्लियंस मास्टर्स 2022 में रजत पदक जीता? तो आंसर होगा मिथुन मंजुनाथ ने। शटलर हैं ये, बैडमिंटन प्लेयर है मतलब। बताओ कहाँ पे एकीकृत फायर पावर अभ्यास जिसका नाम है कृपाण शक्ति का आयोजन किया गया? सिलीगुड़ी पश्चिम बंगाल में। और भारत को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के कितने प्रमुख निकायों के लिए चुना गया? तो आंसर होगा 4। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करके प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.